दालचीनी के अनेक फायदे होते हैं और ये एक आयुर्वेदिक औषधि है। हर घर में उपलब्ध दालचीनी गरम मसाले के तौर पर इस्तेमाल की जाती है। दालचीनी में कई ऐसे पोषक तत्व होते हैं जिसके सेवन से सेहत को भी काफ़ी फायदे मिलते हैं। दालचीनी में पाए जाने वाले पोषक तत्व magnesium, iron, phosphorus, carbohydrate, protein, calcium, manganese, copper, zinc, vitamin, niacin, thiamine और लाइकोपीन ये सभी तत्व आपके शरीर को मजबूत बनाने में मददगार साबित होते हैं। वहीं अगर दालचीनी का गर्म पानी के साथ सेवन किया जाए तो सेहत के लिए इसके बहुत से फायदे हो सकते हैं। तो आइए जानते हैं गर्म पानी में दालचीनी पीने के फायदे और सेवन का सही तरीका। नंबर वन, वजन कम करने में लाभदायक। दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं जिससे गर्म पानी के साथ सेवन करने से बढ़े हुए वजन वेट को कम करने में मदद मिलती है। इसके लिए आप गर्म पानी में पिसी हुई दालचीनी को डालें और फिर इसे छान कर पी लें। इसे खाली पेट सेवन करने से ज़्यादा लाभ मिलते हैं। नंबर टू, सर्दी जुकाम में फायदेमंद। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि दालचीनी में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जिनके सेवन से न सिर्फ वजन कम करने में मदद मिलती है बल्कि सर्दी जुकाम में भी इसके कई फायदे मिलते हैं। जुकाम में इसका सेवन दिन में दो बार जरूर करें, सर्दी में राहत मिलेगी। नंबर थ्री, इम्यूनिटी को बूस्ट करने। दालचीनी के सेवन से इम्यूनिटी बूस्ट बूस्ट इम्यूनिटी करने में मदद मिलती है। इसमें पाए जाने वाला प्रोटीन और कैल्शियम शरीर को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। नंबर फोर, पीसीओएस में मददगार। पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, जो महिलाएं पीसीओएस पॉलीसिस्टिक अंडाशय सिंड्रोम की समस्या से पीड़ित होती हैं, उनको दालचीनी और गर्म पानी का साथ में सेवन करने से पीसीओएस जैसी समस्या से आराम मिलता है। इसके अलावा माहवारी के दौरान होने वाले पेट दर्द में भी इसके सेवन से बेहद आराम मिलता है। नंबर फाइव, शरीर को करे डिटॉक्स। दालचीनी और गर्म पानी के सेवन से शरीर में पाए जाने वाले विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद मिलती है, जिससे कैंसर जैसी गंभीर बीमारी होने से बचा जा सकता है। इसका एंटीऑक्सीडेंट गुण इसमें मदद करता है। दालचीनी और गर्म पानी सिनेमन एंड हॉट वाटर को आप साथ में ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आप दालचीनी को पीसकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर सिक्स, साबुत दालचीनी को गर्म पानी में डालें और अच्छे से उबालकर भी इसका सेवन किया जा सकता है। सुबह दालचीनी का खाली पेट सेवन करने से ज़्यादा लाभ मिलते हैं। इसका आप दिन में दो बार भी सेवन कर सकते हैं। सलाह सहित यह सामग्री केवल सामान्य जानकारी प्रदान करती है। ये किसी भी तरह से योग्य चिकित्सा राय का विकल्प नहीं है। अधिक जानकारी के लिए हमेशा किसी विशेषज्ञ या अपने चिकित्सक से परामर्श करें।